Hello friends, welcome back to art and culture with Priyanka. तो आज हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो है KVS 2017 का ही पेपर जो है प्रीवियस ईयर पेपर का जो आज हम लोग करेंगे वो है पार्ट टू। पार्ट वन जो है मैंने पिछले दिनों में करवा करवाया है और उसका लिंक जो है मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग जल्दी से इसको शुरू करते हैं। और ये जो है पूरा ये जो सेशन जो है ये व्याख्या सहित होगा। हम लोग इसकी क्वेश्चन का आंसर तो करेंगे, साथ ही हम लोग यहाँ पे व्याख्या को भी देख लेंगे कि इसका मतलब इसके पीछे व्याख्या क्या है, ठीक है। तो इसका जो है पहला क्वेश्चन है 21 नंबर जो क्वेश्चन है, 20 तक मैंने जो है इसके प्रीवियस पार्ट वन में जो है करवा रखा है, वहाँ पे आप लोग जाके देख सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, और इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और साथ ही मैंने 2018 का जो है 2018 का भी क्वेश्चन पेपर जो है मैंने करवाया है और इसका भी लिंक मैं जो है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ओके, तो पहला क्वेश्चन है, रागमाला चित्रों में किसका निरूपण देखने को मिलता है? रागमाला पेंटिंग्स रिप्रेजेंट्स, रागमाला पेंटिंग किसका निरूपण करता है? पोर्ट्रेट का करेगा, रिलीजियस स्टोरी, सीजन्स या फिर राग रागिनीस, व्यक्ति चित्र या सभी या फिर पोर्ट्रेट बोलते हैं जिसको, धार्मिक कथाएं, ऋतुएं या राग रागिनी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राग रागिनी। राग रागिनी को जो है रागमाला पेंटिंग जो है रिप्रेजेंट करता है। रागमाला पेंटिंग या हम लोग यहाँ पे राग माला बोल रहे हैं तो रागमाला का मतलब क्या है? रागों की माला, इसको बोला जा सकता है कि स्वरों की श्रृंखला को जो है यहाँ पर रागमाला बोला गया है, जिसमें कि ताल की प्रवृत्ति हो, शक्तिशाली और कमज़ोर होना उसके जो है लिंग को निर्धारित करता है। राग की आरोह अवस्था, राग के पुरुष और आरोह अवस्था स्त्री या राग अर्थात रागनी का रूप धारण करती है। तो राजस्थानी चित्रकला में जो है छः राग और छत्तीस रागनियों का विवरण देखने को मिलता है। ये जो है क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि राजनीति राजस्थानी चित्रकला में कितने राग देखने को मिलते हैं और रागिनी कितनी है, तो छः राग हैं और छत्तीस जो है रागनी है, ठीक है। और मैं बता दूं कि ये क्वेश्चन जो है आपको KVS NVS के अलावा जो है ये DSSSB में हो आ सकता है, या आपको अभी होने वाले bihar STET में भी क्वेश्चन जो है देखने को मिलेंगे। तो इस क्वेश्चन को तो है जो थोड़ा जो है बहुत ही सीरियस रूप से कीजिएगा। ये सिर्फ 2017 KVS का ही क्वेश्चन पैटर्न नहीं है, इसमें ये जो है Art सिलेबस है, art education का है, तो ऑब्वियसली ये NVS में भी आ सकता है, इसमें भी आ सकता है, ठीक है। ये KVS में भी आ सकता है, ये DSSSB का जो होता है दिल्ली का एग्ज़ाम उसमें भी आ सकता है, ये आ, Okay, to which school of miniature painting Basohli sub school belongs? Basohli sub school यानी उपशैली किस लघु चित्र शैली से संबंधित है? Pahari school of miniature painting, Deccan school of miniature painting, Mughal school of miniature painting या Rajasthani school of miniature painting? तो बसोली शैली जो है ये पहाड़ी स्कूल ऑफ मिनिएचर पेंटिंग पहाड़ी लघु चित्र शैली से संबंधित है। बसोली जो है पहाड़ी लघु चित्र शैली का एक आ, सब स्कूल है यानी उपशैली है। बसोली के अलावा पहाड़ी शैली में और क्या क्या पड़ता है? तो इसमें पड़ता है चंबा शैली, गुलेर शैली, कांगड़ा, कुल्लू, मांडी, जम्मू और पूंछ शैली, गढ़वाल शैली, कश्मीरी शैली, ये सब जो है ये सब जो है ये पहाड़ी की पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग की उपशैलियाँ हैं। ठीक है, क्या क्या हो गया? तो पहला तो यहाँ बसोली शैली ही हो गया, बसोली के अलावा हो गया यहाँ पे चंबा दूसरा नंबर पे, फिर आ गया गुलेर, फिर आ गया कांगड़ा, कुल्लू, मंडी, चम जम्मू, ठीक है, पूंछ, गढ़वाल, कश्मीर। टोटल जो है नौ शैलियाँ यहाँ पे देखने को मिलती हैं। ठीक है, ओके, नेक्स्ट है name the painter of the famous Mughal miniature painting Krishna lifting mount Govardhana. प्रसिद्ध मुगल चित्र जो है गोवर्धनधारी कृष्ण के चित्रकार का नाम बताइए। गोवर्धनधारी कृष्ण के चित्रकार का नाम क्या है? बसावन होगा, मनोहर होगा, मिस्किन होगा या दस दसवंत होगा? तो गोवर्धनधारी चित्र जो है ये मिस्किन द्वारा बनाई गई चित्र थी, चित्रकला थी। गोवर्धन ये पेन कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धना जो पेंटिंग था ये मिस्किन ने बनाया था इस चित्र को। और इस चित्र को कब बनाया गया था? मिस्किन जो है ना मैंने इसको बनाया था फिफ्टीन एटी फाइव से नाइन्टी ईस्वी, ठीक है, पंद्रह पंद्रह सौ पचासी से लेके नब्बे तक का इसका समय काल है पेंटिंग का। Okay, the painters of the Bengal school rejected. Bengal शैली में चित्रकारों ने किसे अस्वीकृत किया कर दिया था? तो वाटर कलर को, टेम्परा को, इजल पेंटिंग या हैंडमेड ड्राइंग पेपर को। तो बंगाल शैली में चित्रकारों ने जो है नकार दिया था या स्वीकार कर दिया था, रिजेक्ट कर दिया था ईजल पेंटिंग को। ईजल पेंटिंग को जो है यानी चित्रधार या फिर ईजल चित्रकर चित्रण को जो है बंगाल स्कूल के चित्रकारों ने इसको जो है स्वीकृति दी। सन 1904 में जो है बंगाल में में जो है विश्वविद्यालय की कला दीर्घ दीर्घा से जो है यूरोपीय चित्रकला के नमूने और पश्चिमी पूर्वावशेषों को जो है हटवा दिया गया था और भारतीय जीवन और आदर्श से परिपूर्ण जो है अजंता, बाघ, एलोरा, राजपूत, मुगल शैली के चित्रों को जो है ये अपनाया गया और यहाँ की जो है चित्रशैलियों को जो है इमिटेट करके या फिर बोले या फिर उस पर प्रभाव प्रभावित होकर चित्रों को जो है बनाया जाने लगा था।
Where is Gol Gumbaz situated? Gol Gumbaz कहाँ स्थित है? कर्नाटक में, उड़ीसा में या महाराष्ट्र में या फिर आंध्र प्रदेश में? तो गोल गुम्बज कहाँ होगा? गोल गुम्बज जो है ये कर्नाटक में स्थित है। ठीक है, गोल गुम्बज जो है कर्नाटक के कहाँ, किस जिले में स्थित है पूछा जाएगा तो गोल गुम्बज जो है कर्नाटक के बीजापुर जिले में स्थित हो जाएगा। ठीक है, गोल गुम्बज जो है कर्नाटक के बीजापुर जिले में स्थित हो जाएगा और हाँ बीजापुर जिले में स्थित हो जाएगा। और गोल गुम्बज को जो है कब बनाया गया, किसने बनाया ऐसे पूछ सकता है, तो गोल गुम्बज को जो है आदिल शाह, आदिल शाही राजवंशों ने बनवाया था। सातवें सुल्तान थे मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा जो है इसको बोला जाता है। गोल गुम्बज जो है मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा भी इसको कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है who painted the famous Mughal miniature painting Babur क्या है, Babur crossing the river Sone. प्रसिद्ध मुगल लघु चित्र बाबर सोन नदी पार करते हुए को किसने चित्रित किया? अबुल हसन, मनोहर, मिस्किन या फिर जगन्नाथ? तो इसका सही उत्तर होगा जगन्नाथ। इसको कब चित्रित किया था? इसको किया था फिफ्टीन नाइन्टी एट को। ठीक है, इसका टाइम पीरियड होगा फिफ्टीन नाइन्टी एट में जो है पर्शियन तत्वों को यानी पर्शियन माने फॉर्म में इसको जो किया गया था, पर्शियन टेक्निक में इसको किया गया था चित्र चित्रित। और इसकी जो है चित्र जो है बहुत ही खूबसूरत है। ठीक है, इस चित्र को जो है टेम्परा विधि में किया गया था, कागज़ पर वाटर कलर से किया गया था, टेम्परा जो टेक्निक था, और जो कि अकबर के शासनकाल में चित्रित हुआ था। और अभी जो है ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रह में ये बना है वाटर कलर से और बना है टेम्परा टेक्निक पे। ठीक है, वाटर कलर से टेम्परा टेक्निक में बना है और अकबर के टाइम पीरियड में बनाया गया था और अभी जो है ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। From where the master painter of the Mughal school अब क्या है Abd us Samad and Mir Sayyid Ali were brought to Agra. Mughal लघु चित्र शैली के उस्ताद चित्रकार अब्दुस समाद और मीर सैयद अली को कहाँ से आगरा बुलवाया गया था? कहाँ के थे ये? अरब के थे, मिस्र के थे, तुर्क थे या फारस के थे? तो ये लोग जो थे ये फारस के कलाकार यानी ईरान के कलाकार थे और इन्होंने इनको जो है ईरान से से बुलाया गया था आगरा। और किसके टाइम पे बुलाया गया था? तो हुमायूं हुमायूं के टाइम पे जो बुलाया गया था, हुमायूं का पूरा जीवन जो है संघर्ष में, जैसे बोला जाता है कि हुमायूं का पूरा जीवन जो है संघर्ष में बीता था और वो जो है एक कला प्रेमी था। ठीक है, तो इस दौरान वो जो है एक बार ईरान गया था तो वहाँ से जो है कलाकार मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुल समाद को ले आया था। ठीक है, और उसके बाद से जो है चित्रकार मैंने वो लोग वो लोग जो थे ईरान ईरानी शैली में सिद्धहस्त कलाकार थे, माने एकदम फेमस कलाकार थे, बहुत ही अच्छे कलाकार थे।
Where are installed installed most of the sculpture done by Ramkinkar Baij? Ramkinkar Baij के निर्मित अधिक मूर्ति शिल्प कहाँ है? तो राम किंकर बेज द्वारा अधिक अधिकतर मूर्ति शिल्प रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया नई दिल्ली में, जे जे स्कूल ऑफ Art में है, कला भवन शांति निकेतन में है, या फिर government college of art Kolkata में है। तो ज़्यादातर इनकी जितनी भी मूर्ति शिल्प कलाएँ हैं वो शांति निकेतन में यानी कला भवन के शांति निकेतन में ही रखी गई हैं। ठीक है, हम लोग जाके देखेंगे तो आ, कि राम आप कभी भी शांति निकेतन जाएं कला भवन में तो आपको कला भवन में इंटर करने के इंटर करने से ही वहाँ पे जो है मिल कॉल और कॉलर बासी ये सब जो है स्कल्पचर देखने को मिलेगा, संथाल फैमिली जो है स्कल्पचर देखने को मिलेगा। ठीक है, और राम किंकर बेज की अगर हम लोग बात करते हैं तो राम किंकर बेज का जन्म कब हुआ था? राम किंकर बेज का जन्म जो है 1906 में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो बांकुड़ा में हुआ था। ठीक है, राम किंकर बेज का जन्म जो है 1906 में बांकुड़ा में हुआ था। बांकुड़ा के रहने वाले थे ये। और फिर इन्होंने जो है शांति निकेतन से अपना डिप्लोमा जो है Art में डिप्लोमा कंप्लीट किया। फिर उन्होंने जो है मूर्तिकला पर अपना चरण रखा और मूर्तिकला जो है उनकी बहुत, मैंने पहले वो पेंटिंग ही करते थे, स्केचिंग, पेंटिंग, ड्राइंग सब कुछ उन्होंने किया। लास्ट में उन्होंने जो है मूर्तिकला किया और मूर्तिकला के लिए वो सीमेंट और कंक्रीट को जो है अपना मेन मीडियम बनाए थे। ठीक है, In which period were the Ellora rock cut temple carved? Ellora की गुफाएं निम्नलिखित में से किस कालावधि में उत्कीर्ण की गई हैं? एलोरा की गुफाएं टेंथ सेंचुरी ए से इलेवेंथ सेंचुरी एडी होगा या फिर फोर्टीन से सेवनटीन सेंचुरी एडी होगा, ये सी ए डी होगा, या फिर वही सेंचुरी एडी, या फिर सेवेंथ टू एट होगा, या फिर फर्स्ट टू फिफ्थ होगा। तो एलोरा की जितनी भी गुफाएं हैं जो है वो कितने से कितने से सातवीं शताब्दी लेकर दसवीं शताब्दी के अंदर जो है निर्मित की गई है। एलोरा में कितनी गुफाएं हैं? अगर पूछा एलोरा में तो कितनी गुफाएं हैं, तो एलोरा में कुल चौंतीस गुफाएं हैं। और एलोरा एलोरा का जो है कैलाशनाथ मंदिर गुफा नंबर सिक्सटीन है, वो कैलाशनाथ मंदिर जो है बहुत ही फेमस है। और एलोरा में कहाँ है एलोरा? एलोरा तो एलोरा जो है महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में है और अजंता से करीब करीब एक सौ किलोमीटर दूर है। ठीक है, एक सौ किलोमीटर दूर है। तो अजंता से करीब करीब एक सौ किलोमीटर दूर है। चौंतीस गुफाएं हैं। यहाँ की सबसे माने इम्पोर्टेंट गुफा जो माना जाता है कैलाशनाथ, कैलाश मंदिर जो है टेम्पल को, और जो कि सिक्सटीन नंबर गुफा है।
Under whose patronage of Mughal imperial the technique of Pardes stippling evolve. Mughal शैली किस मुगल शहंशाह के संरक्षण में परद्रास यानी बिंदु शिक्षण शेड लगाने की तकनीक शुरू की गई थी? बाबर के, शाहजहाँ के, अकबर के, हुमायूं के या फिर आ, हाँ बाबर के, शाहजहाँ के, अकबर के या फिर हुमायूं के। इसका सही उत्तर हो जाएगा अकबर। अकबर के समय काल में जो है परदस यानी जो है बिंदु शेड दिया जाता था। बिंदु शेड इन द सेंस ऐसे ऐसे इस टाइप से कुछ होगा, इस टाइप से था, ठीक है। बिंदुओं से जो है शेड दिया जाता था। तो इस तरह से मैंने परद्रेज इसको बोलते हैं, बिंदु चित्रण या फिर बिंदु शेड पॉइंट पॉइंटलिज्म जहाँ से हम लोग बोल सकते हैं। तो उसी के थ्रू जो है छाया और परदेश मुगल चित्रकला में जो है सादृश्य और यथार्थवाद अथवा उभार जैसी या फिर गोलाई दिखाने के लिए, छाया प्रकाश दिखाने यानी शेड्स दिखाने के लिए जो है ये बिंदु का जो है यूज़ किया जाता था। जिधर ज़्यादा बिंदु होगा वहाँ पे ज़्यादा डार्क है, जिधर कम बिंदु होगा वो ज़्यादा लाइट एरिया है। इस तरह से जो है चित्रों को बनाया जाता था। Okay, design the Taj Mahal is based on. Taj Mahal का अभिकल्पन नमूना किस पर आधारित है? अकबर के टॉम पर, आ, फिर इल्तुतमिश का मकबरा, बीबी का मकबरा या हुमायूं का मकबरा। तो ताजमहल जो है वो हुमायूं के मकबरे के समान दिखने में लगता है, उसका ही एक एक नमूना है। तो ताजमहल कब बनाया गया? ताजमहल जो है मध्यकालीन भारत में जो है बनाया गया एक बहुत ही आ, बहुत ही उन्नत और बहुत ही शानदार एक मतलब आर्किटेक्चर है, ठीक है। तो ये हुमायूं के मकबरे के नमूना था। और चीज़ आपको बता दूं कि ताजमहल जो है वो इंडो इस्लामिक ताज इंडो इस्लामिक जो है आर्किटेक्चर उसमें बना था। अच्छा, which which mode was applied for the for casting the Chola bronze. Chola bronze के शासनकाल में कांस्य को किस विधि से ढलवा बनाया गया था, ढलवा की ढलवाया गया था? तो fibre casting, metal casting, lost wax process या फिर सैंड कास्टिंग। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लॉस्ट वैक्स प्रोसेस, ठीक है। लॉस्ट वैक्स प्रोसेस के थ्रू जो है चोल वंश के शासनकाल में जितनी भी मूर्तियां बनी थी उनको जो है लॉस्ट वैक्स प्रोसेस में बनाया गया था। और इसकी सबसे फेमस मूर्ति जो थी वो थी तुम आ, ये क्या बोलते हैं, नटराज की मूर्तियाँ जो चोल वंश में हम लोग को देखने को मिलती हैं। What symbolize the with the navy blue colour used in will our Indian national flag. हमारे भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में प्रयुक्त गहरे नीले रंग का क्या महत्व है या क्या प्रतीक है? हिंद महासागर का प्रतीक है, हाँ, द सिंबल ऑफ ओशियन या फिर स्वच्छ आकाश और महासागर की भांति सुखद विस्तृत का प्रतीक है, the pleasure of west and Vastness like clean sky and ocean. राजसी प्रतिष्ठा और शक्ति का प्रतीक है, रॉयल डिग्निटी एंड पावर। भारतीय जल सेना की शक्ति and the power of Indian navy का प्रतीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कि यह हम यह जो है रुको, हाँ, इसका सही उत्तर हो जाएगा कि यह जो है स्वच्छ आकाश और महासागरीय की भांति सुखद और विस्तृत का प्रतीक है। हमारे, हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है उसके चक्र में जो है गहरा नीला रंग जो हम लोग देख पाते हैं, तो वो जो है स्वच्छ आकाश और महासागर की भांति सुखद और विस्तृत प्रतीकात्मक अर्थ देता है। इसमें जो है 24 तिलियां देखने को मिलती है जो कि 24 घंटे को दर्शाती है और 24 घंटे के धर्म के मार्ग को जो है यह दिखाती है। ठीक है, अशोक स्तंभ, अशोक स्तंभ का जो है उसका चक्र है, अशोक चक्र जिसको बोलते हैं, है ना। Okay, Anupam Sood is the famous contemporary modern Indian graphic artist who was who has mostly worked in medium. Anupam Sood एक प्रसिद्ध समकालीन आधुनिक भारतीय छापा चित्रकार है जिन्होंने माध्यम में कार्य किया। अनुपम सूद ने किस माध्यम में काम किया है? अम्ल लेखन या एचिंग में काम किया है, अश्मुद्रा में, लिथोग्राफ में या फिर वुडकट में या नहीं लिनोकट में। तो अनुपम सूद जो है वो ज़्यादातर एचिंग में काम किए हैं। ठीक है, अनुपम सूद जो है वो एचिंग में काम किए हैं। उन, उनका जन्म जो है पंजाब में हुआ था 1944 में। Okay, under whose patronage of the Mughal imperial the animal and bird were specially painted in Mughal miniature painting. किस मुगल शहंशाह के संरक्षण में मुगल लघु चित्रशैली में पशुओं और पक्षियों का चित्रण विशेष रूप से किया गया? पशु पक्षियों का चित्रण किस मुगल शैली में किया गया था? हुमायूं के, जहांगीर के, शाहजहां के या अकबर के? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जहांगीर के। जहांगीर के टाइम पीरियड में जो है पशु पक्षियों का चित्रण किया गया था। किसने किया था? तो उस्ताद मंसूर जो थे वो पशु पक्षी के चित्रण में बहुत ही फेमस आर्टिस्ट माने जाते थे, जो कि जहांगीर के टाइम पीरियड में जो है उन्होंने उस टाइम पे बहुत ज़्यादा काम किया है। Deccan school of miniature painting painters in the to the area. Deccan या फिर दक्षिण लघु चित्रशैली किस क्षेत्र से संबंधित है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक से है, जो कि दक्षिण दक्कन पठार क्षेत्र नर्मदा और कृष्णा नदी के मध्य पड़ता है, या फिर महाराष्ट्र, गोवा, तमिलनाडु, पौंडीचेरी, या फिर केरल और तमिलनाडु। दक्कन का क्षेत्र जो है वो आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के पठार, कर्नाटक जो कि दक्षिणी पठार क्षेत्र पड़ता है, जहाँ पे नर्मदा नदी, नर्मदा और कृष्णा नदी के मध्य का जो भाग है उस एरिया को जो है दक्कन का क्षेत्रीय दक्कन लघु चित्र शैली का क्षेत्र जो है कहा जाता है। आंध्र प्रदेश एंड कर्नाटका, हाँ, प्लेटू रीजन इन साउथ और between the Narmada and Krishna river. ठीक है, In which cave number of Ajanta the sculpture of Mahavir Jai Marvijay is situated? Marvijay मूर्ति अजंता के किस गुफा क्रमांक में है? गुफा नंबर 11 में है, 26 में है, 9 में है या 10 में है? मारविजय जो है गुफा नंबर 26 में मारविजय का जो है चित्र देखने को मिलता है। गुफा नंबर 26 में मारविजय जो है एक विशेष विषय है, माने एक एक विजय एक विषय है जिसमें कि दिखाया गया है कि माने दाहिनी दीवार पर जो है प्रस्तुत किया गया है। गुफा अजंता गुफा के 26 नंबर गुफा में दाहिनी दीवार में जो है जिसको दिखाया गया है। इसमें जो है यह जो है मूर्ति बुद्ध की महापरिनिर्वाण की विशाल प्रतिमा के रूप में जो है इसको बनाया गया था और इसमें जो है बुद्ध की आकृति को बीच में और मार की पुत्री और सेना से घिरा हुआ दिखाया गया है यहाँ पर बुद्ध को। To which sub school the famous Deccan miniature painting Chand Bibi, ठीक है, पो, पोलो बिलोंग्स होगा यहाँ पे कि प्रसिद्ध दक्षिणी लघु चित्र चांद बीबी पोलो खेलती हुई किस उप उप चित्रशैली से संबंधित है? अहमदनगर, हैदराबाद, बीजापुर या गोलकुंडा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गोल सॉरी, इसका सही उत्तर हो जाएगा बीजापुर। प्रसिद्ध दक्षिणी लघु चित्र चांद बीबी पोलो यानी पोलो खेलती हुई चांद बीबी का जो चित्र है पोलो खेलती हुई बनाया गया है। ये जो है बीजापुर की उपशैली है, मैंने बीजापुर की की शैली में बनाया गया है इसको, ठीक है। तो इसमें जो है क्या दिखाया गया है कि इस चित्र में इस चित्र में सांस्कृतिक रूप देखने को मिलता है। दक्कन राज्य के बीजापुर की रानी जो है चांद बीबी जिसको बोला जाता है, चांद बीबी जो थी बीजापुर की रानी थी, उसका चित्र जो है देखने को मिलता है। चांद बीबी ने जो है सम्राट अशोक द्वारा राज्य का अधिकार करने के लिए राजनीतिक प्रयासों का बहुत ज़्यादा है विरोध किया था और ये जो है इस चित्रण में दिखाया गया है कि ये जो है चौगन खेल रही हैं, यानी ये जो है पोलो और खेल रही हैं, इस तरह से जो है चित्र को चित्रित किया गया है, ठीक है। बीजापुर का है ये तुम्हारा चांद बीबी और चांद बीबी पोलो खेलती हुई, ठीक है। What is the most important technique technical quality of the Mauryan sculpture such as Didarganj, Yakshi and lion capital at Sarnath? Mauryan मौर्यकालीन मूर्तिकला यथा दीदारगंज, यक्षी और सारनाथ स्थित सिंह शीर्ष का सबसे महत्वपूर्ण तकनीकी गुण क्या है? भावभंगिमा यानी पोस्चर है, विषय वस्तु या फिर कंटेंट है, मानव चित्र शैली, मानव चित्र यानी ह्यूमन फिगर है, फिर पॉलिश की गई सतह यानी पॉलिश सरफेस है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दीदारगंज की जो मूर्ति कलाएं हैं यक्षा और यक्षिणी की, तो उसमें हम लोग क्या देख सकते हैं, उसमें हम लोग देखते हैं उसका जो सरफेस है वो एकदम पॉलिश किया हुआ है, एकदम फिनिश है। हाँ, फिनिशिंग सरफेस देखने को मिलता है। थर्ड सेंचुरी का जो है ये दीदारगंज की मूर्तियाँ देखने को मिलती हैं, ठीक है। और ये एकदम जो है पॉलिश की हुई हैं, खुरदुरी नहीं है, यही इनकी जो है सबसे बड़ी विशेषता है। लास्ट क्वेश्चन है आज का, mention the name of the artist the famous contemporary modern Indian graphic print man women and tree. प्रसिद्ध समकालीन आधुनिक भारतीय छापा चित्र मर्द औरत और पेड़ के कलाकार का नाम बताइए। कौन बनाया है इसको? अनुपम सूद ने बनाया, के लक्ष्मण गौड़ ने बनाया है, कृष्णा रेड्डी ने बनाया है या ज्योति भट्ट ने बनाया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा के लक्ष्मण गौड़ ने बनाया है कि man women and tree. Man women and tree जो है के लक्ष्मण गौड़ का है। कब बनाया था इसको? 1980 से लेकर 1990 जो है इसका समय काल माना जाएगा। और ये जो है इस पेंटिंग को जो है मोव पेपर पर जो है बनाया गया है और एचिंग एचिंग और एक्वाटिंट विधि में देख, देखने को मिलता है मैन वुमेन एंड ट्री, ठीक है। एचिंग एंड एक्वाटिंट विधि में बनाया गया है और मॉफ पेपर में बनाया गया है। 1980 1990 का जो है इसका टाइम पीरियड देखने को मिलता है, ठीक है। तो आज का सेशन जो है हम यही ख़त्म करते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। और ये मेरा जो है इंस्टाग्राम आईडी है, आप चाहे तो यहाँ पे मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ऐसे ही और भी आपको जो है क्वेश्चन आंसर का जो है सेशन मिलता रहेगा। और इसमें जो है अभी और भी दो से तीन पार्ट आने वाले हैं, तो ये अभी ख़त्म नहीं हुआ है। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन जो है आता है, ठीक है। टोटल टोटल जो है हंड्रेड क्वेश्चन आता है और हंड्रेड में अभी तक हम लोगों ने जो है चालीस किया है और अभी भी साठ क्वेश्चन जो है बाकी है। तो बाकी क्वेश्चन जो है हम लोग नेक्स्ट सेशन में करेंगे, ठीक है। तब तक मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। आप लोग सभी स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। टाटा।